तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ साबूदाना पूड़ी की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी। तो इस नवरात्रि पे आप एक बार साबूदाना पूड़ी को ज़रूर बनाएँ, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इस टेस्टी साबूदाना पूड़ी को कैसे बनाते हैं उसको आज हम देख लेते हैं। साबूदाना पूड़ी बनाने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं एक कप साबूदाना। साबूदाना को आप मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट चलाते हुए अच्छे से ड्राई रोस्ट करें ताकि इसमें कोई नमी न रह जाए। और एक से दो मिनट साबूदाना को ड्राई रोस्ट करने के बाद फिर आप गैस की फ्लेम को ऑफ करें और साबूदाना को ठंडा होने दें। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। और ये लीजिए हमारा साबूदाना पिस चुका है। तो इस तरीके से आपको साबूदाना को अच्छे से पीस लेना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो आप एक लें परात, और परात के ऊपर रखें छन्नी और उसके अंदर डालें पिसा हुआ साबूदाना और साबूदाना को आप अच्छे से छान लें और जो मोटे पार्टिकल्स होंगे उसको आप अलग कर दें। अब इसी के अंदर हम डालेंगे एक चम्मच सेंधा नमक, एक चम्मच करीब जीरा और कद्दूकस अदरक और मिर्च। और इसके अलावा हम यहाँ पर ले रहे हैं तीन उबले हुए आलू। तो आलू को आपको कद्दूकस करके डालना है ताकि इसमें कोई गुठलियाँ न बने। तो आलू को कद्दूकस करके इसमें डाल दें और लास्ट में इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। अब आप क्या करें, सबसे पहले इन सबको एक बार अच्छे से मिला लें और उसके बाद फिर इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो जो पानी हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो पानी है गर्म, ठंडा पानी आप इसमें बिल्कुल मत डालिएगा। तो गर्म पानी डालकर इसका एक आप सॉफ्ट डो तैयार कर लें। और ये लीजिए हमारा सॉफ्ट डो तैयार हो चुका है। तो इस डो के ऊपर हम डालेंगे एक चम्मच तेल और हल्के हाथों से हम डो के ऊपर तेल को अच्छे से ग्रीस कर देंगे। तो चलिए अब हम पराठा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो डो का थोड़ा सा हिस्सा लें और उसको चौके के ऊपर रखें और हाथों से उसको चपटा कर लें और उसके बाद बेलन की हेल्प से उसको अच्छे से बेल लें। जितना पतला आप बेल सकते हैं उतना पतला आप उसको बेलें और उसके बाद एक शार्प कटोरी लें और उसको सेंटर में रखकर आप पूड़ी को काट लें। अब बाकी जो पोर्शन है आटे का उसको आप अलग कर दें। तो ये देख रहे हैं आप, इस तरह से हम पूड़ियाँ बनाएंगे। एकदम प्रॉपर शेप में पूड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह से हम सभी पूड़ियों को तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए हमारी पूड़ियाँ तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए अब इन पूड़ियों को हम फ्राई कर लेते हैं। तो पूड़ियों को आप गरम तेल में डालें और उसको अलटते पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लें। तो देखा आपने, इस साबूदाना की पूड़ी बनाना बहुत ही आसान है। तो इस नवरात्रि आप इस साबूदाना की पूड़ी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप इसे गर्मा गर्म दही, सब्जी जो आपको पसंद हो उसके साथ परोसें और एंजॉय करें।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा और हो सके तो इस वीडियो को अपनों के साथ भी शेयर करें, जिससे वो भी इस टेस्टी साबूदाने की पूड़ियों को घर पे आसानी से बना सके और एंजॉय कर सके। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।